बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। बहुत ही शानदार रेसिपी है। 4 से 5 टेबलस्पून Cooking ऑयल के लिए हैं और 1 टीस्पून इसमें अदरक लहसुन का हमने पेस्ट ऐड कर दिया है। इसको आपने कम से कम 4 मिनट लो फ्लेम के ऊपर पकाना है। शानदार सा जब सुनहरी कलर आ जाए तो इसमें एक मोटा कटिंग के साथ आपने प्याज ऐड करना है, ठीक है। बड़ी कटिंग नहीं होनी चाहिए, मोटा मोटा आपने प्याज रखना है और इसकी ओवर Cooking नहीं करनी, ठीक है। हमने इसको खड़ा खड़ा ही रखना है। जब ये थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा तो इसमें हमारे पास गाजरें हैं, एक छोटी प्याली जिसको हमने कद्दूकश कर लिया था। इससे फ्लेवर तो अच्छा आएगा ही, साथ ही साथ हमारी रेसिपी भी बहुत खूबसूरत हो जाएगी। ठीक हो गया। चलें जी, इसी के साथ हमने थोड़े से मटर तकरीबन हाफ प्याली अच्छे से बॉयल कर लिए थे, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। मटर जो है ये ठीक ठाक अपनी गलाई के लिए जो है पकाई मांगते हैं, इसलिए हमने इसको पहले ही बॉयल कर लिया था। ठीक हो गया। चलें जी, अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ मसाले जाएंगे। 2 टेबलस्पून इसमें हम चिली सॉस के ऐड कर देंगे और सिरके का 1 टेबलस्पून जाएगा। साथ ही इसमें हम सोया सॉस ऐड कर देंगे 1 टेबलस्पून। इससे जो फ्लेवर है, जो खुशबू है, वो बिल्कुल आपको रेस्टोरेंट स्टाइल की मिलेगी और साथ ही साथ इससे बहुत ज़्यादा टेस्ट भी इन्हेंस होता है। ठीक हो गया। चलें जी, अब वही बात, ओवर Cooking नहीं करेंगे। यहाँ पे मसाले बहुत ही लिमिटेड जाएंगे। 1 टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और हाफ टी स्पून काली मिर्च ऐड कर देंगे और इसमें कोई मिर्च या कोई पाउडर मसाला आपने ऐड नहीं करना। बहुत ही सिंपल सा इसको टच देना है। ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे हमारे पास एक बॉल Macaroni का है। ये 1 कप Macaroni थी जिसको हमने बॉयल कर लिया था, जो इतनी सारी होगी। 2 से 3 टेबलस्पून इसमें केचप की ऐड कर देंगे, बहुत ही शानदार फ्लेवर के लिए। इसकी करेंगे मिक्सिंग और देखिए माशाल्लाह कितनी शानदार रेसिपी तैयार हुई है। बात जिसका आपने ख्याल रखना है वो ये कि वेजिटेबल्स को आपने ओवर कुक नहीं करना, उसकी वो मसाले की तरह भुनाई नहीं आपने कर देनी। ठीक हो गया। इस चीज़ का बस आपने क्या रखना है, हरी मिर्चें एंड के करीब इसमें ऐड कर देंगे खुशबू फ्लेवर के लिए और साथ ही साथ गार्निशिंग के लिए यहाँ पे खुशबू के लिए हम थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड करेंगे। ठीक हो गया। तो इससे क्या है, रेसिपी खूबसूरत भी हो जाएगी, बहुत Tasty भी हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए इसकी कंसिस्टेंसी क्या है, इसको आपने पतला नहीं करना, इसको आपने बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं कर देना, इस चीज़ का आपने बस ख्याल रखना है। तो लुक यहाँ पे माशाल्लाह से बहुत ही शानदार आ चुकी है। फाइनल लुक की तरफ चलते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दूसरे हमारे हाथों हमारे खानों में तो मेरे परसों। इसी तरह नूडल्स रेसिपी के लिए, स्पैगटी रेसिपी के लिए, पास्ता रेसिपी के लिए, Yummy And Tasty Recipes के लिए, क्विक एंड Easy Recipes के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।